आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे ध्यान कैसे लगाएं, how to meditate. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। देखिए आज संडे है और संडे को मैं motivation सीरीज लेके आता हूं। बहुत बच्चे मुझसे बोलते हैं, बहुत बच्चे क्या हर कोई, सर बहुत दिक्कतें हैं, परेशान है, क्या करें। मैं उनको एक चीज हमेशा बोलता हूं, ऑलवेज मेडिटेट। ये एक ऐसी पावर है ना जो आप जो इतनी सारी चीजें कर देगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपके अंदर की पावर जो है वो जाग गई है। आपको खुद भी नहीं पता कि आप क्या कर सकते हो। भगवान बुद्ध ने बोला था कि आप भी भगवान हो सकते हो। Yes, everyone can be God, लेकिन अंदर की पावर को जगाना पड़ता है और उसका एक बहुत बेहतरीन तरीका है मेडिटेशन, ध्यान लगाना। जब आप ध्यान लगाओगे, अभी होता क्या है कि आप छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा आ जाते हो, कितना भी आप कंट्रोल कर लो गुस्सा आ जाते हो, मूड खराब हो जाता है, परेशान हो जाते हो। जब आप ध्यान लगाओगे ना तो आपको ये सारी चीजें बड़ी छोटी लगेगी। आप प्रेजेंट में जियोगे, ना पास्ट ना फ्यूचर, आपको लगेगा बस यही पल है और मुझे इसी को ही कंट्रोल करना है। तो मेडिटेशन, जिस तरीके से आपका फोन डिस्चार्ज हो जाता है और आपको फोन चार्ज करने की जरूरत होती है या स्विच ऑफ कर देते हैं आप फोन, ऐसे ही आपका दिमाग भी है। जब आपका दिमाग थक जाता है ना तो उसको चार्ज करने की जरूरत होती है। अब आप बोलते हैं सो लिया, सोते हुए भी दिमाग काम करता है। मेडिटेट करो अपने दिमाग को पावरफुल, जिस तरीके से आप अपनी मसल्स को पावरफुल बनाते हो ना वर्कआउट करके, वैसे आप अपने दिमाग को पावरफुल बनाओ मेडिटेट करके। ये दिमाग की एक्सरसाइज है। हम इस लेक्चर में जानेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि ध्यान कैसे लगाते हैं, मेडिटेट कैसे करते हैं। देखो, हम फालतू चीजों में अपना टाइम बड़ा वेस्ट कर सकते हैं, कर देते हैं। सोशल मीडिया हो गया और Facebook पे स्क्रॉल कर रहे हैं तो एक घंटा दो घंटा हो गया। आप दस मिनट निकाल सकते हो, दस मिनट निकाल लो, बस दस मिनट दिन में सिर्फ दस मिनट आप आसानी से निकाल सकते हो, कभी भी जो आपको सूटेबल लगे। और ये दस मिनट आपकी आने वाले दस साल, सौ साल, जितना भी आप जिएंगे, पचास साल, साठ साल, चेंज कर देंगे। चलो बहुत हो गई बकवास, अब हम आते हैं अपनी बात पे। टेलीग्राम हमारा ये चैनल है, टेलीग्राम पे आप इसको सब्सक्राइब करें। अभी पांच हजार के करीब सब्सक्राइबर है, ये दो सौ छह सब्सक्राइबर स्क्रीनशॉट बहुत पहले लिया था मैंने, वक्त मिलता नहीं है दोस्तों, इसलिए पीपीटी जैसी होती है वैसी ही रहती है। तो आप यहाँ पे ज्वाइन करिए, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। लेकिन देखिए इसकी क्या पीडीएफ लेंगे आप, ठीक है, इसमें कुछ है ही नहीं मेरे पास। मैंने बताया ना मेरे पास वक्त की भारी कमी है, मैं बहुत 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 ज्यादा बिजी रहता हूँ, मेरा शेड्यूल काफी बिजी रहता है, तो इसीलिए मैं पीपीटी जो है वो प्रॉपर नहीं बनाता। बट ठीक है, आप लोग इतने अच्छे हैं, इसके बावजूद आप लोग मुझे इतना प्यार देते हैं, सच में मैं क्या बताऊं, आप लोगों की ही दुआ है कि हम लोग साथ में मिलकर इतना ग्रो कर रहे हैं। तो इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूँ। हाँ, छह सात दिन से पेंडिंग है, आज मैं सब जितने भी क्वेरीज है सब आंसर कर दूंगा। यहाँ पे मुझे फॉलो करिए, मेरे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में सोशल मीडिया के लिंक्स दिए हैं। सबसे पहले तो आपको मेडिटेट करना क्यों चाहिए हम ये देखते हैं, हम कुछ रीजंस की बात करते हैं।
मेडिटेशन आप कब करते हैं? आप ध्यान देखिए, स्पिरिचुअलिटी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। स्पिरिचुअल मतलब ऐसा नहीं है कि आप किसी धर्म को फॉलो करो, धर्म को आप बिल्कुल फॉलो करो। स्पिरिचुअल मतलब होता है कि आपकी सोल इतनी ज्यादा पावरफुल हो जाती है कि वो सब कुछ ओवरकम कर दे। जब हम बहुत ज्यादा दुख में होते हैं, जब हमको कुछ सूझ नहीं होता, तो हम हमेशा भगवान की याद आती है। हम हमेशा अपने मन को शांत करने की कोशिश करते हैं ना, तो शांत करने हम कैसे शांत रह सकते हैं? शांत तब रह सकते हैं जब हम दिमाग को शांत करें, और मेडिटेशन से आपका दिमाग शांत रहता है। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि ये आपके स्ट्रेस को कम करता है, आपकी टेंशन बहुत ही कम होने लगती है। विश्वास मानिए दोस्तों, अगर आप बहुत ज्यादा टेंशन में रहते हैं और आपको लग रहा है कि मेरी जिंदगी में कुछ नहीं हो रहा है, आप मेडिटेट करिए। अब करेंगे नहीं, मुझे बहुत लोग नहीं करेंगे, और उसके बाद वो बोलेंगे मेरी जिंदगी में कुछ अच्छा ही नहीं हो रहा है। होगा कैसे अच्छा यार, जब आप वो चीज कर ही नहीं रहे हो जो आपको हेल्प करने वाली है, तो आप कैसे अच्छा होगा? हम सब आपको समझाते हैं, आपके शुभ चिंतक, हर किसी की बात भी नहीं माननी चाहिए, लेकिन उसकी तो बात मानो जो आपसे ज्यादा ज्ञानी है, जो आपसे ज्यादा थोड़ा सा समझदार है। कोई भी हो सकता है वो वो आपकी लाइफ में। लेकिन अब जैसे मैं ये लेक्चर ले रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं अगर आप परेशान, आप मेडिटेट करो, आप बोलेंगे एक दो दिन हाँ करूंगा, तीसरे दिन फिर वही, तो फिर वो दिक्कतें रहेंगी। करो, ध्यान लगाओ, प्रॉपर ध्यान लगाओ, और जब ध्यान लगाओ तो सिर्फ ध्यान लगाओ, क्योंकि इससे ना दिमाग खुल जाते हैं। ये जो गांठें होती है ना, हमारा जो मंकी माइंड है, ये इस तरीके से जो होती है ना, वो बिल्कुल सीधे हो जाती है। विवेकानंद कहते हैं ना कि हमारा जो माइंड है वो मंकी माइंड है। तो सबसे पहले तो ये आपके स्ट्रेस को ही कम कर देगा, आप टेंशन में रहोगे ही नहीं, क्योंकि आपको पता है कि कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो यार, देखो जितनी भी बड़ी प्रॉब्लम वो सिर्फ प्रॉब्लम है, आप समझ रहे हो। जैसे मान लो रिलेशनशिप की प्रॉब्लम है, गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड की प्रॉब्लम है, ठीक है। अब ये गर्लफ्रेंड की बॉयफ्रेंड की प्रॉब्लम है क्यों? क्योंकि आपके पास ये गर्लफ्रेंड है। अब फर्ज करो अगर आपके पास ये नहीं होता तो क्या आपको इतनी प्रॉब्लम होती? आप कभी ध्यान भी नहीं जाता, जैसे आपकी जिंदगी चल रही थी वैसे ही चलती। तो कहने का मतलब ये है कि आप थोड़ा सा डिटैच होके देखो ना, जरा देखो कि क्या ये वाकई में इतनी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बड़ी है। अगर एग्जाम नहीं निकल रहे हैं तो कोई बात नहीं, आज से हजार साल पहले कोई एग्जाम, हजार साल क्या तीन सौ साल दो सौ साल पहले कोई एग्जाम नहीं था, मॉडर्न कंसेप्ट है, नहीं निकल रहे हैं, कोई कुछ और कर लेंगे। थोड़ा डिटैच होना सीखो, तो स्ट्रेस को आपके बहुत ज्यादा कम कर देता है। और उसके बाद आपको दूसरा पॉइंट ये है दोस्तों कि आपको अपनी प्रॉब्लम समझ में आती है, आप समझते हैं कि आपकी प्रॉब्लम्स क्या-क्या हैं, आप अपने दर्द को समझते हैं, सब कुछ आपको सामने दिखाई देता है। तीसरी चीज है कि आपका कनेक्शन बहुत ज्यादा बेटर हो जाता है। सबसे पहली बात तो आप भगवान से जुड़ जाता है। भगवान मतलब यहाँ पे उससे है, मतलब एक यूनिवर्स से। आप यूनिवर्स से कनेक्ट हो जाते हो, आपकी कॉस्मिक एनर्जी बिल्कुल अलाइन हो जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपका फोकस इतना जबरदस्त, आप सुपर हीरो बन सकते हो, बिलीव मी। महान लोगों की बायोग्राफी उठा के देख लो, इंटरव्यूज देख लो, प्रेजेंट टाइम में भी जितने भी बड़े लोग हैं, चाहे वो बिल गेट्स हो, चाहे कोई भी हो, दे मेडिटेट। सुबह उठेंगे वो छह बजे और कुछ टाइम जेफ बेजोस भी मेडिटेट करेंगे, चाहे जितने भी बड़े लोग हों। और आपके दिमाग को दो लास्ट, आपके दिमाग को जबरदस्त बना देता है, दिमाग को और बॉडी को भी। एक तरीके से आपकी बॉडी और आपका माइंड का बहुत अच्छा कनेक्शन हो जाता है। तो ये कुछ पॉइंट्स है, आप सब कुछ भूल जाएंगे। अक्सर हमारा माइंड हमको कंट्रोल करता है, लेकिन मेडिटेशन से आप अपने माइंड को कंट्रोल करने लगेंगे। जैसे इसका मतलब क्या है, लोग समझ नहीं पाते हैं। जैसे मान लो कि आपने डिसाइड किया कि आज से आप डाइटिंग पे हो, अब आपने आज डिसाइड किया शाम को ही आगे चॉकलेट केक। अब आप बोलेंगे यार चॉकलेट आपकी कमजोरी, अब आप बोलेंगे यार ठीक है कल से कर लेंगे, यार छोड़ो आज खा लेते कल से कर लेंगे, टुमारो नेवर कम्स, वो बिल्कुल सही बात है। फिर कल होगा यार परसों से कर लेंगे, चलो ठीक है, अब इकतीस तारीख है, एक जनवरी आने दो, फिर फिर एक जनवरी को आएगा नहीं नहीं आज तो फिर फ्राइडे है, संडे से करेंगे, संडे से, फिर संडे आएगा नहीं नहीं मंडे से करेंगे, मंडे बढ़िया दिन है, तो वो कभी नहीं आता है। वैसे करते करते एक दो साल हो जाते हैं। तो चॉकलेट केक आया। अब आपने आज ही डिसाइड किया था कि आप डाइटिंग पे हैं, लेकिन आप क्या करेंगे, अरे छोड़ो चॉकलेट केक खा जाते हैं, मीन्स आपके माइंड ने आपको कंट्रोल किया, आपके माइंड में उस चॉकलेट केक की छवि बनी हुई है, उसका टेस्ट आता है और वो माइंड वो बोलेगा जा बेटा खा ले, जा जाओ खाओ। तो आपकी बॉडी आपके सोल ने आपको कंट्रोल नहीं किया। लेकिन जब आप मेडिटेट करेंगे, जब आप बहुत पावरफुल हो जाएंगे, पावरफुल इन the sense कि जब आपका फोकस बढ़ जाएगा तो आपको पता है कि मुझे करना क्या है, तो आपकी बॉडी आपके माइंड को कंट्रोल करेगी, आपके माइंड को बोलेगी, समझा लेगी आपकी बॉडी, आपकी सोल कि नहीं मुझे नहीं, ठीक है मैं जैसा हूं वैसे ही सही हूं, नहीं मिलेगा केक, केक कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके बिना मैं मर जाऊं। बहुत बड़े संत क्या करते हैं, उनको कुछ भी दे देंगे वो खा लेंगे। जो भिक्षु होते हैं, बौद्ध भिक्षु होते हैं, जो संत होते हैं, जो मतलब उस लेवल पे जो जा चुके होते हैं, वो हर चीज खा लेते हैं, हर चीज में संतोष कर लेते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ खाने से मतलब है। उनका दिमाग ऐसे ट्रेंड हो गया है, वो अपनी अपनी बॉडी मतलब अपने दिमाग को कंट्रोल करता है, ना ही दिमाग उनको कंट्रोल करता है। तो मेडिटेशन से आता है। आप कैसे मेडिटेट करें? देखिए मेडिटेशन के बहुत तरीके हैं, मैं बिगिनर्स के लिए बता रहा हूं। अब आप देखिए ये सिर्फ बिगिनर्स के लिए है, क्योंकि जो मेडिटेशन कर रहे हैं और जिनका एक लेवल अचीव हो गया है, वो उनको इतना ज्यादा गाइड करने की मुझे जरूरत नहीं है, क्योंकि उनको पता है आगे करना क्या है। जो बिगिनर्स हैं ये उनके लिए है जिनकी जिंदगी बड़ी उथल पुथल चल रही है। सबसे पहले आप सीट लो, मतलब ऐसी जगह ढूंढो घर की जहां शांति हो। जैसे मैं जब मंदिर में जाता हूं, दोस्तों मैं अपनी बात बता रहा हूं, पहले मैं मंदिर में जाता था और मैं बहुत चीजें मांगता था, भगवान ये दे देना, भगवान वो दे देना, ठीक है। देखिए मैं भी आप ही लोगों की तरह था, बहुत परेशान रहता था, टेंशन रहती थी, उल्टी सीधी चीजें चलती थी। लेकिन बाद में मुझे एहसास हुआ, इंसान अपने एक्सपीरियंस से ही तो सीखता है।
तो वो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करता हूं। तो क्या था कि पहले भगवान के पास मैं जाता था तो मैं बहुत कुछ मांगने लगता था, ये भी दे देना वो भी दे देना। भगवान भी बोलते हैं अबे क्या यार, कौन भिखारी आ गया है, <laughs> है कि नहीं, इतना जो मांग रहा है यार। मांगने से कोई चीज नहीं मिलती है, आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। वो थ्री इडियट्स में एक डायलॉग नहीं था कि सौ रुपए में तो आजकल एक ट्रैफिक वाला भी नहीं मानता, भगवान क्या मानेंगे। और भगवान को आप क्या दे रहे हो, वो तो है ही भगवान। भगवान से मेरा मतलब हमेशा ये यूनिवर्स से है। याद रखिएगा, जो मूर्ति पूजन करते हैं ना, पूजा, बहुत लोग बोलते हैं सर मेरा मन अशांत रहता है, अरे मैं इतनी पूजा करता हूं मन अशांत, मन अशांत। अगर आपका मन अशांत है तो यानी कि पूजा आपकी व्यर्थ है। पूजा का मतलब ही ये होता है कि आपका मन शांत रहे, ठीक है। आप मंत्र चांटिंग इसीलिए ही करते हो कि आपका मन शांत रहे, बस मन की शांति होगी तभी आप उस वो यूनिवर्स से कनेक्ट हो पाओगे। आप समझ रहे हो? तो सबसे पहले तो आप वो जगह ढूंढो। अच्छा, मैं मंदिर का बता रहा, तो जैसे मेरा क्या है कि मैं जब मेडिटेट करता हूं, देखिए मैं टू बी वेरी फ्रैंक, मेरा माइंड बहुत शांत रहता है, मैं बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड रहता हूं हर एक चीज में। तो इतना ज्यादा मैं मेडिटेट करता हूं, लेकिन कभी-कभी क्या वक्त नहीं मिलता है मुझे, तो मेरी ऐसे हैबिट में शामिल नहीं है क्योंकि मैं काफी ज्यादा कंट्रोल्ड हूं। लेकिन बहुत लोग कंट्रोल, अब जो लोग कंट्रोल, जिनको लगता है कि यार मुझे बहुत जरूरत है कंट्रोल की या मेरा नहीं, उनके लिए बहुत जरूरी है कि वो डेली करें, क्योंकि मैं लगातार एक डेढ़ साल मेडिटेट करता था, ठीक है। और फिर जब वो मेरा लेवल आ गया, जब मैं बिल्कुल शांत अपने दिमाग को आसानी से आज भी कंट्रोल कर सकता हूं, कहीं पर भी मेडिटेट कर सकता हूं, तो वो फिर अच्छा लगा मुझे। तो होता क्या है कि आप, जब मैं मंदिर में जाता था जब भी, तो मैं ब्लैंक हो जाता हूं, मेरे थॉट्स जीरो हो जाते हैं, ना मेरे मुंह से आवाज निकलती है और ना मेरे मूवमेंट होता है, मैं बिल्कुल जीरो हो जाता हूं। मैं चाहता भी हूं मैं तब भी कुछ नहीं सोच पाता। तो आप ऐसी जगह ढूंढो जो इस तरीके की हो। अब वो कुछ भी हो सकता है, पेड़ के नीचे चले जाओ, कुछ लोगों को पेड़ बहुत अच्छा लगता है, पार्क में चले जाओ, पार्क अगर किसी को अच्छा लगता है, मंदिर के सामने, घर में आपका मंदिर होगा वहां चले जाओ, छत पे चले जाओ, नदी, अगर आप नदी के किनारे रहते हो या न, तो वहां चले जाओ। नेचर से जितना ज्यादा, देखो नेचर के पास रह के अगर मेडिटेट करोगे तो, तो सोने पे सुहागा है, वो तो वो नेचर भी आपकी मदद करेगा। बहुत अजीब गजब का एटमॉस्फेयर होता है। अगर आपके पास गार्डन है तो गार्डन चलो, खेत में है तो खेत में रहो, जहां पे भी आपको शांति मिलती है, कोई एक जगह तो होगी ना शांति मिलती होगी, ऐसा तो है नहीं कि कहीं शांति नहीं मिलती है। अब ऐसा मत बोलना जब सो जाते सर बड़ी शांति मिलती है। देखो मेडिटेट का यह मतलब नहीं है कि सो गए, कुछ लोग ये भी करते हैं कि रात में मेडिटेट करता हूं, मेडिटेट करते करते सो जाता है, वो भी ठीक है, बट उसका मजा यही है कि आप देखो, रामकृष्ण परमहंस क्या करते थे, जब वो नौ साल की उम्र में उनको मतलब वो आ, क्या कहते हैं निर्वाण अटेन हो जाता था। तो होता क्या था कि वो ना आप जुड़, आप जुड़ जाते हो जब आपका लेवल अचीव हो जाता है ना, आप कहते नहीं कि वो एकदम ध्यान में चले गए हैं, समाधि में है, मतलब आप जुड़ गए हो। अगर परिंदा उड़ रहा है, चील उड़ रही है, कौवे उड़ रहे हैं, तो आप बिल्कुल उनकी तरह बिहेव करोगे। आपकी बॉडी यही है, दिमाग उनसे कनेक्ट हो गया, आप हवा में उड़ोगे, बिलीव मी, आप हवा में उड़ोगे, आपको जो मन हो आप वो कर सकते हो, क्योंकि आपका माइंड उस लेवल पे चला गया है। आप हर एक जीव से कनेक्ट हो सकते हो और उसका एक्सपीरियंस ले सकते हो। और बिलीव मी, इससे भयानक एक्सपीरियंस, इससे जबरदस्त एक्सपीरियंस कुछ नहीं होता।
ध्यान लगाते लगाते तो तपस्या क्या होती है, यही मेडिटेशन। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई। भगवान बुद्ध को कुछ भी नहीं आता था, गुरु के वो परेशान थे, वो गुरु को ढूंढते रहते थे, उद्रक रामपुत्र आलारा कलामा, लेकिन अल्टीमेटली ज्ञान की प्राप्ति उनको खुद से ही हुई जब उन्होंने ध्यान लगाना शुरू किया। तो सबसे पहले तो आप वो जगह ढूंढो जो आपको बिल्कुल शांत कर दे, ठीक है, और वहां पे पालथी मार के बैठ जाओ। अब आपको पता ही कि आपको बैठना कैसे है, आपका पोस्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सीधा होना चाहिए, सर भी आपका एकदम सीधा हो। पहले अच्छा सा पोस्चर देखो, जब आप नमस्ते करते हो ना, या जब आप भगवान के हाथ जोड़ते हो, बहुत कैजुअली जोड़ते हो तो मजा नहीं आती है। प्रॉपर जोड़ा करो, प्रॉपर दोनों हाथ मिला के थोड़ा टाइटली जोड़ा करो, एनर्जी आपको फील होगी। जब आपका कोई इंसान हाथ मिलाता है आपसे, अगर वो थोड़ा सा अच्छे से मिलाता है तो आपको लगता है ना क्या जबरदस्त इंसान है, ऐसे ही मिलाना चाहिए वैसे हाथ। तो कभी भी कोई भी पोस्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो पोस्चर बिल्कुल सीधे बैठो, पालथी मारो, अपने दोनों हाथ जो हैं, आपकी जो फर्स्ट फिंगर है और जो थंब है उनको रोल करोगे आप, और उसके बाद दोनों हाथों को रोल करते हुए आप सीधे रख दोगे अपने नीज पे। समझ गए ना कैसा पोस्चर होना चाहिए? देखो मैं बनाने की कोशिश करता हूं, ठीक है, ये है, और आपके दोनों हाथ ऐसे होंगे, ठीक है ना। आप ऐसे, अरे यार मैंने क्या बना दिया है, लेकिन आप इस तरीके से बैठे होंगे, आप, आप समझ गए होंगे कि कैसे आपको बैठना है, ठीक है। उसके बाद अगर आप बिगिनर हैं तो आप एक टाइम लिमिट सेट कर दो। देखो शुरुआत में बड़ी दिक्कत होगी, शुरुआत में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, एक से दो मिनट भी हो सकता है आपको ध्यान लग, लगना जाए। आपको बस ये करना है, पहले थॉट्स जीरो कर, जीरो करने हैं, जितने कम थॉट्स हो, ये जो लहरें हैं ना उसको शांत करनी है। तो अब वो कैसे करोगे? सबसे इंपॉर्टेंट ये रहेगा आपके लिए कि आप मंत्र चांट करो, या अपनी ब्रीदिंग पे भी कंट्रोल कर सकते हो, ब्रीदिंग को देख सकते हो। मैं अभी बिल्कुल टाइप्स पे नहीं जा रहा हूं, मेडिटेशन कितने तरीके के होते हैं। देखिए ये सिर्फ बिगिनर लेसन है, मैं बहुत ही बिगिनिंग से चल रहा हूं, इसके बाद हम बात करेंगे कि आप अगले लेवल पे कैसे जा सकते हो। लेकिन अगर आप बिगिनर हैं तो आपको क्या करना है, आप मंत्र पढ़ो, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। अगर आप क्रिश्चियन हो तो आप जीसस का कोई भी एक आप प्रेयर ले लो, वो पढ़ो। अगर आप मुस्लिम हो तो आप अपने धर्म के हिसाब से देखिए, यहां पे मेन फोकस कोई भी किसी का भी धर्म हो, यहां धर्म से बात ही नहीं है, यहां पे यहां सिर्फ आपको ध्यान लगाना है। मंत्र चांटिंग करो, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, माला होती है ना, उसको ऐसे ऐसे करते रहो करते रहो करते रहो, हरे कृष्ण कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। गायत्री मंत्र का पाठ कर सकते हो, वो कर लो। अगर वो नहीं हो रहा है तो सिर्फ ओम बोल दो, ओम बोलो, एक प्रॉपर तरीके से ओम बोलो, ओम इस तरीके से बोलो कि पूरी वाइब्रेशन जो है ना वो आपके शरीर में फैल जाए।
छह चक्र होते हैं ना, अच्छा इस पे अभी हम नहीं जाते हैं, अभी छह चक्र की हम बात ही नहीं करते हैं। फिलहाल आप ऐसे बोलो कि वो पूरी वाइब्रेशन आपको फील हो कि वो एक एक बॉडी पार्ट में जा रही है। बुद्धम शरणम गच्छामि, ये आप बोल सकते हो, ठीक है, या कोई इस तरीके का मंत्र लगा लो, हेडफोन लगा लो, मंत्र लगा लो और एकदम शांत रहो। नहीं तो आप अपनी ब्रीदिंग पे कंट्रोल, ब्रीदिंग को गिन सकते हो। लंबी सांस लो और देखो, सांस को देखो, एकदम ऑब्जर्व करते रहो ध्यान से, है ना। लंबी सांस लो और फिर उसको बिल्कुल अपनी ब्रेथ, ब्रीथ पे उसको फील करो, जिस तरीके से आपको सेंसेशन हो रही है। जब आप सांस ले रहे हो ना, लंबी सांस और धीमे धीमे छोड़ो, एकदम फील करना शुरू करो। सांस लो, बाहर छोड़ो, लो बाहर छोड़ो। नाक से छोड़ना हमेशा, सांस जो है ना वो नाक से लेनी चाहिए, ठीक है, मुंह से नहीं लेनी चाहिए। और याद रखना, सांस जब भी लो तो पेट जो है ना वो फुलाओ। आप दो तरीके से सांस लेते हो, एक तो आप चेस्ट से लेते हो, मतलब जब आप सांस लेते हो तो आप देखो कि आपका चेस्ट सिकुड़ रहा है, वो गलत तरीका है। हमेशा आपका पेट बाहर आना चाहिए, पेट अंदर होना चाहिए और नाक से सांस लेनी चाहिए। तो ये आप करो, ठीक है। तो अपनी बॉडी को, और ध्यान से टाइम लिमिट देख लो। शुरुआत में आप एक मिनट, एक हफ्ता हो जाए, अगर आप बहुत बढ़िया, देखिए धीमे धीमे आप परफेक्ट हो जाएंगे, तो इसको तीन से चार मिनट कर लो, थोड़ा सा टाइम बनाओ और ऐसे ऐसे टाइम बढ़ाते रहो। एक दो महीने में आपको खुद पता चलेगा कि एक अजीब सी एनर्जी फील हो रही है और आप टाइम कंज्यूम कर लोगे। पता है मेरे साथ एक बार क्या हुआ था कि मैं एक घंटा ध्यान में बैठा रहा, मैं बैठा और फिर मैं उठा, मुझे लगा खाली एक दो मिनट हुए होंगे, एक घंटे पे बीत गए, टाइम को कंज्यूम कर लिया मैंने। आप समझ रहे हो, वक्त जो है वो आपको पता ही नहीं चलेगा, ऐसा होता है। और बहुत सारी चीजें अपने आप आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि आपका दिमाग नई नई चीजें बनाने, न्यूरॉन्स नए नए बनने लगेंगे भैया, ठीक है। तो ये चीज शुरुआत में आप ये देखो कि आपका माइंड जा किधर रहा है, कुछ मत करो, आपको कुछ करना ही नहीं है। अगर आपका बहुत उथल पुथल हो रही है, बस आप देखो कि आप क्या क्या सोच रहे हो। कहते हैं ना कि आप, आप अपने आप को क्या एक बच्चा समझो जो, जिसको पूरी फ्रीडम मिल गई है, वो क्या क्या कर रहा है बस ये ऑब्जर्व करो। आप पीछे खड़े हो, जब आप ध्यान लगा रहे हो, आप देखो कि आप खड़े हुए हो और सामने आपका माइंड है या आप हो, तो आप क्या क्या सोच रहे हो, कहां कहां जा रहे हो। घर पे बैठे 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 अमेरिका घूम लोगे। <laughs> ध्यान में इतनी पावर होती है, क्योंकि ये, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है वो आप बाहर भी तो भेज रहे हो ना, यूनिवर्स को भी भेज रहे हो, ठीक है। दूसरी चीज और सबसे इंपॉर्टेंट बेटा, जज मत करना अपने आप को, जज मत करना। मान लो अगर उल्टे सीधे थॉट्स आ रहे हैं, बिल्कुल जज मत करना। जो भी आपका माइंड सोच रहा है, शुरुआत में थोड़ा सा कंट्रोल करने में टाइम लगेगा, लेकिन जो भी आपका माइंड सोच रहा है उसको सोचने दो, वो जो करना चाह रहा है उसको करने दो।
ठीक है, जेंटल रहो, एकदम जेंटल रहो, समझ गए? और क्या क्या पॉइंट्स हैं? क्लोथ्स अच्छे कंफर्टेबल पहनो। अच्छा एक चीज और, अब मैंने आपको बताया था कि ऐसी जगह चुनना जहां पे शांति मिलती हो, रोड के पास बैठ के मत करने लगना, या ऐसी जगह जहां शोर आ रहा हो, ऐसी जगह सुनना, ऐसी जगह मेडिटेशन करना जहां पे आपको डिस्टर्बेंस ना हो, और ऐसे कपड़े पहने जो बहुत ही कंफर्टेबल हो। मेडिटेशन हमेशा वो आप चुन लो आपको क्या पहनना, आप किसमें सबसे ज्यादा कंफर्टेबल फील करते हो। पता चला कि आपने बहुत, जैसे आपने बड़े गर्म कपड़े पहन लिए या बड़े टाइट कपड़े पहन लिए, तो आप मेडिटेशन आपका माइंड फिर उधर जाएगा कि यार इसको लूज करना पड़ेगा या बेल्ट को लूज करना पड़ेगा। इसीलिए कपड़े हमेशा आ, मतलब पहनो, ठीक ठाक पहनो, बिल्कुल कंफर्टेबल। फिर उसके बाद हाँ, टाइम तो डिसाइड करना ही है आपको, मैंने आपको बताया कि कितने समय तक आपको डिसाइड, ये डिसाइड कर लो कि कितने समय तक आपको मेडिटेशन के लिए बैठना है, ठीक है। शुरुआत में तो कम ही करो, लेकिन धीमे धीमे इसको बढ़ाओ। वर्कआउट ना करो, कोशिश करो कि जब आप मेडिटेट करो तो सिर्फ मेडिटेट करो, ठीक है। और कंफर्टेबल पोजीशन में बैठो, ये मैंने आपको बता ही दिया कि कैसे आपको बैठना है, ठीक है, कि आपको अपने लेग्स जो हैं वो क्रॉस करने हैं। मेडिटेशन बेंच है तो बहुत ही बढ़िया है, तो लेग्स आप क्रॉस करके बैठिए और दोनों हाथ, मतलब फर्स्ट फिंगर और आप अंगूठे को टच करिए दोनों हाथों के, और उसको फिर अपनी नीज पे रख दीजिए। ऐसे आप मेडिटेट करिए। स्पाइन बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, मैंने बताया ना, एकदम टेंशन नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद फिर आईज को अपने बंद करके फोकस करिए। अब मैंने बताया या तो ब्रीथ कर लीजिए या मंत्र चांटिंग करिए, जैसे भी आपको सही लगे, या आप हेडफोन लगा लीजिए, वैसे करिए, ठीक है। और ये बेसिक मेडिटेशन प्रैक्टिस है, सबसे बेहतरीन तो आपकी दोस्तों वही है, ब्रीदिंग को ही फॉलो करिए, कुछ मत करिए, सिर्फ अपनी सांसों को देखिए, ठीक है। और एक स्पॉट आप चूज कर सकते हैं, आप एक स्पॉट अपनी बॉडी में एक स्पॉट चूज कर लीजिए। जैसे कि आपने स्पॉट चूज कर लिया चेस्ट के बीचों बीच, वहां पे चूज करिए कि वहां से आपकी ब्रीथ ब्रीदिंग जो है, सांस जो है वहां से आ रही है, और फिर पूरे बॉडी में धीमे धीमे वो फैल रही है। अवेयर होते जाएंगे आप, अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करना है शुरुआत में बस, और कुछ भी नहीं। और ज्यादा फोकस करना है तो किसी चीज को विजुअलाइज करना शुरू कर दीजिए जहां पे आपको बड़ा अच्छा लगता हो, ठीक है। जो भी आप अपने कल्पनाओं से अपनी एक दुनिया बना लीजिए, वो इंसेप्शन देखिए ना, वैसे अपनी दुनिया बना लीजिए। अगर ज्यादा है तो आप लेट भी सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल एक कहते हैं रिलैक्स पोजीशन पे लेट जाइए और बॉडी स्कैन करिए, एक एक बॉडी पार्ट को एकदम देखिए कि एनर्जी वहां पे जा रही है, और अपनी ब्रीदिंग पे फोकस करिए, और उसके बाद एक एक पार्ट पे फोकस करिए कि क्या हो रहा है मेरी बॉडी पे। एक तरीके से आपका बॉडी स्कैन हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका दर्द कहां पे है या किस बॉडी में दिक्कत है, बिल्कुल। और फिर जब आप उठेंगे, आप आंख खोलेंगे ना धीमे धीमे, बहुत अच्छा लगता है। और आप क्या कर सकते हैं, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ सकते हैं, चाहे तो आप मेडिटेशन क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे बहुत सारे लोग, वहां पे आपको मन भी लगेगा। अगर आप मेडिटेशन क्लासेस चले गए तो वहां पे मन लगेगा, नहीं जाना है तो हर दिन कम से कम, देखिए सुबह का टाइम बेस्ट होता है, नहीं तो शाम का, कोई भी जो भी आपको टाइम सूटेबल लगे, ठीक है, जब आप रिलैक्स हो, वैसे सुबह का टाइम इज द बेस्ट, क्योंकि सुबह हमारी एनर्जी बेस्ट रहती है, रात भी बढ़िया है, शाम भी बढ़िया है। जब भी आपको लगे आप आ, क्या कहते हैं कि मेडिटेशन जो है वो कर सकते हैं। किताबें पढ़िए और खुश रहिए। खुश क्या, जब आप मेडिटेट करेंगे ना तो आपके मुंह पे हमेशा स्माइल ही रहेगी, आप हमेशा स्माइल करते रहेंगे, बिलीव मानिए, बहुत अच्छा लगने वाला है आपको। तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों, मेडिटेट किस तरीके से आपको करना है। शुरुआत है, हम अगले लेवल पे जाएंगे जब मुझे लग जाएगा कि अब एक और लेक्चर बनाना चाहिए मेडिटेशन पे, और अगले लेवल पे किस कितने तरीके के मेडिटेशन होते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिटेशन, और फिर कैसे हम एक अलग लेवल पे जा सकते हैं, तब मैं देखूंगा। अभी एक डेढ़ महीना थोड़ा सा टाइम लीजिए, आप मेडिटेट करिए और फिर मुझे बताइएगा, बताइएगा जरूर क्या फर्क हुआ। तो आई होप आप समझे होंगे। तो भैया ध्यान लगाना शुरू कर दो, कसम से जिंदगी बदल जाएगी। आप लोग बोलते हैं ना कि सर आप इतना कैसे पढ़ लेते हैं, आप दो दो चैनल पे काम करते हैं, कैसे हो जाता है? That's all because of the focus and that comes from meditation. खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।